से ब्रक्ष की जड़ में पानी डालने से सारा ब्रक्ष हराबरा हो जाता है फल फूल प्रफल लित हो जाते हैं खिल उटते हैं फल नटकने लगते हैं पक्षी आ जाते हैं उड़ूड की चैंकने लगते हैं आनंदित होते हैं ब्रक्ष की जड़ों में पानी डालने से पत्ते पत्ते पर यह दिया आप पानी डालोगी तो संभव है निश्चय की पेड़ सूगिया बगवान स्री कृष्ण की बगवान स्री कृष्ण ने बोला है कि जो देवताओं का पूजन करते हैं देवियों का पूजन करते हैं वो भी मेरा ही पूजन करते हैं लेगन इंडारेक्ट ले डारेक्ट नहीं इसलिए उनके भक्त उनको इप्राप्त होते हैं मुझे नहीं मेर प्रिभक्ता थे हैं विवान स्री कृष्ण का सुन्दर स्वरूप है परम आकर्शन है इसलिए उनके प्रिये जन्द उनको कृष्ण कहके बोलते हैं हां कृष्ण हां कृष्ण पागल होते हैं एक एक बार जबान लेते हैं तो उनको बड़ा रस मिलता है जब तो नहीं मिल पाते हैं कृष्ण से कृष्ण पागल जैसे ह। संसार की दृष्टी में, ऐसे तो समाज के बीच में सम्राट वत हैं, लेजिए संसार की आँखों से जब देखा जाए, तो पागल जैसे नजर आते हैं संसारिक लोगों को, वो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं, उनके प्रेमी होते हैं, उनके बिरह में वो पागल हो जा इनमें ही एहंकार के तीन ब्रांच निकलते हैं तो तमोगुणी, रजोगुणी, सतोगुणी एहंकार प्रगट होते हैं, इन तीनोगुणों में से ये संसार जो है, विबाजी तो होता है फिर दुबारा, तमोगुणी, व्यक्ति तमोगुण में रहता है, उसको शास्त्र में जो है शुद्र कहके बोला रजोगुन में रहता है उसको क्षत्री कहके बोला तमोगुन रजोगुन दोनों मिलावट में होते हैं मिले हुए तो उसको वैश कहके बोला और सतोगुन में रहने वाले को ब्राह्मन कहके बोला सत्योगुण में दानपुर्ण करता है, इमानदारिष्टे रहता है, शुद्धता से रहता है, उसका आसन उपर है, तो फर्ष, सेकंड, थर्ड ये डिगरी है, तो थर्ड और फॉर्थ, तो फॉर्थ ये समझे कि जैसे फर्ष क्लास ओफिसर होते हैं, सारे संसार में, सेकंड क्लास भी होते हैं, थर्ड क्लास भी होते हैं, फॉर्थ ग्रेड भी होते हैं, यह समाज को फॉर्ड ये जनों में बाटा है, समाज की सुद्र रचना करने के लिए, सुद्रड रचना करने के लिए, जो स्कॉलर्स होते हैं, जिनको विशेष ग्यान है, दयाहर्दे में है सात्विक स्वरूप है उनका पुर्ण दान धर्म करते हैं किसे को सताते नहीं समाज में किसे को तकलीब नहीं देते चोरी नहीं करते जूट नहीं बोलते मक्कारी बेहिमानी नहीं करते रिस्वत नहीं लेते शुद्ध इस्तर पर रहें उनको ब्राह्मन कहने में कोई अर्ज नहीं है जो शुद्धता पर नहीं है वो ब्राह्मन के नाम पर कलंक है लेका लेकिन उनकर अंदर सारे अउगन बिद्धमान है शराप पी रहें मांस खा रहे हैं जुआ केल रहे हैं चोरी कर रहे हैं बेवानी कर रहे हैं जूट बोल रहे हैं लवाडे बाज हैं दो के बाज हैं पूछो जी ब्रामन होता है जो दान लेता भी है तो देता भी है यह नहीं लेते लेते जाओ संतोसी ब्रामन होता है ब्रामन संतोसी नहीं तो नश्ट हो जाता है अगर ब्रामन के अंदर संतोष नहीं है, शील नहीं है, दान नहीं है, धर्म नहीं है, विद्या नहीं है, विद्या देता नहीं है दूसरों को, तो ब्रामन के लाने का अगदार नहीं है, सचाई नहीं है, इमानदारी नहीं है, हिर्दय की सरलता नहीं है, बड़ा टेड़ा मेड़ा सा है, वो ब्रामन नहीं है, उससे तो अच्छे शाथ है, पसुपक्षी ज़्यादा ठीक होते हैं, साधारन होते हैं, शुद्ध होते हैं हिए अगे ब्राह्मन सतों प्रगट होता है क्षात्री यह रजों प्रगट होता है क्वारियर हो मिलेटरिह पुलिस है, देश की सुरक्षा के लिए, धर्म की सुरक्षा के लिए, वारियर होना जरूरी है, समाज को सुद्रड करने के लिए, कोई खूकार चीत, बाग को मारने के लिए, टाइगर को मारने के लिए, जो गाउमा के लोगों को मारता है, नर्मास भोजी बन गया है, ऐसे ज्यानुर को मारने के लिए एक शत्री जरूरी है डाकों को मारने के लिए जेल में डालने के लिए एक शत्री जरूरी है चोरों को पकड़ने के लिए एक शत्री जरूरी है जो ब्राह्मन से समाज को ग्यान और कुछ गुण प्राप्त होते हैं लावानवीत होता है समाज ऐस क्षत्रिये से सरक्षित होता है बिजनिसमें से सभी को लाब मिलता है विविन प्रकार की वस्तुओं को उपलब्द कराता है अठके आदमें को पैसे भी देता है ब्याज के उपर जो यह मरकंटायल बैंक्स यह सभी बिजनिस क्लास हैं इनका भी होना बहुत जरूरी समास के अंदर क्रेविक्रे का होना जरूरी है फिर कुछ ऐसी भी कैटेगरी समास के अंदर स्वत्य हो जाती है जो समास को बल देती है कर्म करके काम करके हार्ड वर्क करके लेबर शिप करके मजदूरी करके तो किसी को चाहिए कि हम दस मजदूर चाहिए हम कोई बिल्डिंग खड लाता है या ट्रेन की लाइन डालनी है तो वरकर्स लगाने पड़ते हैं 200-500 उसके बिना काम नहीं होता है यह चारों संस्ता यह हैं समास के अंदर समास को सुद्रड बनाके रखती हैं जिससे आदमी अपनी आगे के गंतविस्तान को ने बुलाते हुए अपना परिवार को प रक्षा की जरुत्वति पुलिस के पास जाता है मिलटी की सहारा लेता है जब उसको कुछ ग्यान की अवश्यक्ता पढ़ते हैं तो ब्रहामन के पास जाता है यह दान पुर्ण करना हो तो ब्रहामन के पास जाता है जब उसको कोई खेती फसल कटानी हो तो शुद्र के पास जाता है वरकर के पास जाता है तो यह समाज को दड़ करने के लिए चारों गया उस्ताई तीनों गुणों में से प्रगट होती है तम गुण रजुगुण सत्व गुण से तम गुण में थोड़ा ज्ञानी होता है आलसी होता है आदमी भूमी रापो अनलो वायो खंब मनो वद्धीर एवचो एहंकारम इतियम में भिन्ना प्रकरती रष्ट था भगवान स्री कुण कहते हैं कि अनंत ब्रह्मान जो है भौतिक यह मेरी भिन्न प्रकरती है मुझसे प्रतक है यह मेरी प्रकरती भिन्न है जैसे आप से प्रतक आपका शरीर है आपका शरीर तो भौतिक है आप तो भौतिक नहीं है ऐसे भगवान कहते हैं कि अनंत ब्रह्मान यह भौतिक ब्रह्मान यह मेरी एक भिन्न प्रकरती है एक दूसरी प्रकरती है आगे करेगे एतज्योनीनी भूतानी सरुवानी त्युपधारय आहें कृत्यन जगता प्रभवा हः प्रलयस्त था एतद्यों नहीं भूतानी सर्वानिक त्युपधा रहा हूँ एहम कृत्टनश जगता हूँ प्रभवा प्रलायस्तदा इससे पहले एक श्लोग रह गया गलती से पन्ना पलटने में गलती हुई भगवान ने पांचवे स्लोग में कहा है अब तक यह बात है गरी चौथे स्लोग की करी पांचवे में भगवान कह रहे हैं कि एपरेयम इतस्तवन्याम प्रकरतिम विध्धी में पराम जीव भूता महा भाओ येदम धारियते जगत एपरे अमितस्त्वन्याम प्रकर्तिम विध्धी में प्राम लेकिन हे अर्जुन ये भौतिक प्रकर्ति से परे एक मेरी और भी प्रकर्ति है जिसे जीव भूत नाम से जाना जाता है जीव भूता महाबाओ ये दमधार्यति जगता जिसे जीवात्मा नाम से जाना जाता है ये भी भवान की प्रकर्ति है ध्यान देंगे तो आपको सब इसपश्ट हो जाएगा एतज्योनीनी भूतानी सर्वानित्युप धारया जीव भूता महाबाओ ये दमधार्यति जो है ये सारा जगत जो है अपनी शरीर को ले लीजिए पहले ये सारा जगत ये यतापिंडे तथा ब्रमांडे जो ये पूरे ब्रमांड का इसमें अनंत जो भी जितने भी अनंत तारे सितारे ग्रे नक्षत्र गलाक्सिस आकाश गंगा जैसी नेजाने कितनी गलाक्सी हो सकती है ये सब का मैप आपके शरीर के अंदर है और आपके शरीर के अंदर ही नहीं आपके अंदर जो एक सेल है उसके अंदर भी उसका मैप है अंडे पिंडे सोई सोई अंडे पिंडे सोई ब्रह्मांडे ये अंड़ पिंडों में छुपा हुआ है मुर्गी के अंडे के अंदर मुर्गी का ही मैप नहीं है उस अंडे के अंदर मुर्गी ही बैठी है तो उस मुर्गी के उस अंडे के अंदर भी ब्रह्मांड का मैप है आपके शरीर के अंदर पूरे ब्रह्मांड का मैप है तो उसको तो कोई महायोगी पुरुष देख सकते हैं या परमात्मा देख सकते हैं हर एक के बस की बात नहीं है अपनी बड़ी दुर्वीन टेलिस्कोप इनके बस के बाहर है मैंना कुलर से नहीं देख सकते हैं तो बगवान कहते हैं कि ये संसार को जिन्हों ने धारन कर रखा है तो हमारा शरीर संसार ही है इसको दारन कर रखा एक जीव आत्मा ने हम जीव आत्मा हैं हम जीव हैं यदि हम इस शरीर के अंदर नहीं हो तो इस सब गिर जागा गिर जागा आत्मा निकल के चली जागी तो कौन रहा कोई नहीं रहा शरीर गिर जागा मिट्टी हो जागा मिट्टी में मिल जागा, अगनी अगनी में मिल जागी जल जल में मिल जागा, वाई वाई उड जागी आकाश, आकाश में विलीन हो जागा 24 तत्तो, 24 तत्तों में मर्ज हो जाएंगे और आप आत्मा सत्ट इटर्नल आध्यात्मिक शाश्वत रूप से बच जाएंगे तो यह आत्मा है इसके अंदर तो भगवान कहते हैं यह एदम धार्यती जगत यह जीव भूत नाम की मेरी जो प्रकरती है यह इटर्नल प्रकरती है बहुत एक प्रकरती नहीं यह आध्यात्मिक प्रकरती है इसने ही सारे जगत को धारन किया हुआ है इसको ज़रा गहरा ही मिलेजिए क्योंकि जैसे आप आपकी शरीर के अंदर है तो आपका शरीर इस्तिर है शरीर है दर्श्वान है काम कर रहा है एक्टिविटीज कर रहा है ऐसे ही यह सूरीय लोक है उसके अंदर सूरीय देव है तब यह सूरीय इस्तिर है बिश्नु बगवान ब्रह्मांड के अंदर है तब ये ब्रह्मांड इस्तिर है कायम है अगर बिश्नु बगवान ब्रह्मांड से निकल जाए तो ब्रह्मांड की प्रले हो जाएगी इसके भी मिट्टी मिट्टी में मिल जल जल में अगनी अगनी में वायू वायू में और आक आकाश में गया है तो उसे ब्रह्मान भगवान विश्णु की बज़े कायम है ऐसे ही शरीर आपकी बज़े से कायम है लिए भगवान तो एक ही बार में सारी बात बोल देना चाहते हैं कि जीव भूता बोले तो इटर्नल पोटेंसी भगवान की दो शक्तिया हैं एक सुपीरि इनरजी में यह चोईस तत्व आते हैं भौतिक तत्व जिनसे सारा ब्रह्मान जगत आपका शरीर दिखाई देता हैं शुपीरियर एनरजी में इटर्नल पोटेंसी जिसको बोलते हैं शुपीरियर एनरजी यह इटर्नल है शाष्प्वत है यह आत्मा परमात्मा स्वरूप से है तो ब्रह्मांड में भगवान विश्णु है तो ब्रह्मांड कायम है सूरिय में सूरिय लोग के राजा इस्थितन भी विश्वान तो सूरिय कायम है ऐसे प्रत्वी मा की भी एक आत्मा है इसलिए हम इसको प्रत्वी मा कहते हैं दर्ती मा कहते हैं, तो इसके उपर रॉमा वली ब्रक्षा वली है, सारे चोईस तत्व इसके अंदर है, और आत्मा सरूर से प्रत्वी माता भी है, लिए इसको हम जानते हैं नहीं, इसलिए ये एलाईव प्लानेट है, जिंदा प्लानेट है, जिंदा ग्रह है, जिस दिन प्र प्रत्वी महतर निकल जाएंगी यहपिंद मैं से तो प्रत्वी डैड़ अकाउंट हो जागा जिसे मून डैड़ अकाउंट माना गया है उस पर कोई जल भी नहीं कोई जीव भी नहीं कोई कर雅ली नहीं है बनस्पत्य नहीं तो प्लानेट की प्रले हो जाती है जब प्लानेट की आत्मा निकल जाए प्लानेट की आत्मा क्या है भगवान की शक्ति हम भगवान की शक्ति हैं सुपीरियर सक्ति जीव आत्मा हैं भगवान विश्णु भी उनकी ही शक्ति है वो हमसे बड़े हैं लिए बगवान स्री कृष्ण की ही शक्ति हैं तीनों प्रकार के विश्णु यदि महा विश्णु बहुत एक रचना से परेड़ जाएं तो इस सारा ब्रमान महा महा परले में चला जाएं तो बगवान कहते हैं कि जैसे मेरी दूसरी प्रकर्ति जो है अध्यात्मिक प्रकर्ति जीव भूता है इसके कारण से सारा अनंत ब्रमान इस्तिरत कायम है धारा हुआ है एतज्वनी नी भूतानी सर्वानित्यक धरная जीव भूता महा वाओ ये दमधार्यती जगत एतज्वनी भूतानी एपहले इसको समझ लें पिर एतज्वनीनी को भी बोलेंगे एपरेम इतस्त्वन्याम प्रकर्तिम विद्धी में प्राम हे अरजुन ये बहुत एक प्रकर्ति से परे मेरी और एक दूसरी प्रकर्ति भी है जो इससे परे है जीव भूता महाबाओ यह दमधारियत जगत जो इटरनल है, बिलिस्फुल है फुल अव नॉलेज है आत्मा स्वरूप से है परमात्मा स्वरूप से है भगवान के अनंत अंश है जीव आत्मा है भगवान के विशे संस है विश्नू, शेव यह भी भगवान की शक्ति है भगवान के पार्टल इंकार्निशन है प्लानेरी कार्णिशन है अंश अवतार है भगवान के ये कहिए हमसे बहुत विशालें जिन महा जिन विश्णु भगवान के कारणि ये पूरा ब्रह्मान डिस्तिर है वो कितनी विशेस होंगे हम है तो ये शरीक काइम है लिए जीव भूता शक्त नियां भगवान ने कहा है इसमें पूरे द्रश दिखा दिये हैं ये ये दमधारियत जगत ये पूरा जगत जिसने धारन किया हुआ है वो मेरी सुपिरियर एनर्जी है जीव भूता शक्ति है तो हम मैंसे किसी एक ने या दस वीस ने या साथ बिलियन आदमी धर्ती परें इन्होंनों मिलने के मिले करके तो ये अनंत ब्रमान धारन नहीं कर रकें कर रकें क्योंकि उनकी प्रले तो तभी होगी जब उनकी आत्मा महा विश्णु चले जाएं महा विश्णु अनंत ब्रमांडों के आत्मा है प्रतेक ब्रमांड के आत्मा विश्णु है गर्बो दक्षाई विश्णु है फिर खेरो दक्षाई विश्णु है तो ये ये भगवान है बगवान के बड़े अंशें अवतार हैं उनको बगवान ही कहा जाता है बगवान विश्णु बगवान शंकर बगवान ब्रह्मा जी को भी बगवान कहा है बगवान ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी आत्म सरूप से हैं अवतार बगवान के गिने जाते हैं ब्रह्मा विश्णु मै और प्रत्मात्मा हैं, ब्रह्मा जी हैं, चौरा सिला की योनियों का बीज तयार करते हैं, और जहां यां प्रत्वियों आपर उनके दूत उस बीज को छोड़ते हैं, जिससे संसार में जन संख्या की ब्रद्धी होती है, चीते बाग, सेव, हाती, गोड़े, मोर, तीतर, मनु तिर्गुणात्मिक माता हैं, तीन गुणों की देवियां हैं, यह सब भगवान की सुपिरियर एनर्जी है, बहुत एक संसार जो चौईश स्ट्वु से बनता है, वो भगवान की इनफिरियर एनर्जी है, और आत्मा स्वरूप से, अवतार स्वरूप से, जितनी भी शक्त यह शूपिरियर अनर्जी अंपर महकद म की कि हैं झील कि हम चोटे अंश है कि दी भगवान विश्णु बिशेश अंश बगवान पूरे ब्रमान को सभान दारण कि वैं महा विश्णु और विशेश डिण अनंत ब्रह्मांडों को दारण कि वैं एपरेयम इतस्त्वण्याम प्रकर्तिम विध्धी में पराम जीव भूताम महाबाओ ये दमधारियते जोगा तो आप भगवान सरी कुछन कहरें कि ये मेरी प्रकर्ति है सुपीरियर एनरजी और इन्फिरियर एनरजी तो कोई व्यक्ति कभी आपने सुने होंगे कि किस भगवान को ढूंडते हो आप खुदी भगवान हो ये गलत हो जाता है हम भगवान नहीं है हम भगवान की शक्ति हैं हम भगवान की भोगे जाने वाली शक्ति हैं वो ही एक मात्र भोगता है भोगता रम्यकित अपसाम सर्वलोक महिश्वर्म अनंत ब्रह्मांडो का भोगता वहुआ अन्सरी कृशन है हम उनकी उनके सबोर्डिनेट बन करके उनके साथ आनंद ले सकते हैं यह भोगता नहीं बन सकते हैं जब यह जीव छोटा सा जीव भोगता बनता है तभी तो संसार में फंसा रहता है तभी तो बार बार जनम मरन जरावयादी कभी घोड़ा कभी हाती कभी क्षत्री कभी ब्रह्मन कभी शुद्र कभी वैश किसी का भी जीवन इस्थर नहीं है आज का शुद्र कल ब्रह्मन बन सकता है और आज का ब्रह्मन कल शुद्र बन सकता है ये तो कर्मों की गति है कर्मों में सुतंत्रता दी है मनुष्यों को कर्मनी वाधिकार हसते मा फले सुकदाचे मा करम फले तूर भूर मा ते संगवस्त कर्मनी अर्जुन कर्मों में तेरी सुतंत्रता है तेरा अधिकार है तो चाहे जो कर्म कर फल में नहीं पल तेरे हाथ में नहीं है, तभी तो अरज्वन कन्फ्यूज हुआ, कि आपने तो मुझे कन्फ्यूज कर दिया, और मैं कौन से कर्म करूज ओ आपका मेरा विचोर नहीं है, आपको मैं कभी भूलू नहीं, आपके श्रीष चरण कमलों में मेरा सदेव ध्यान मेरी रति-मति बनी रहे तब भुडवानने कहा था कि करमणों यह पी बोद्यव्यम बोध्यव्यम scriptures विकरमणा अकर्मनश च बोद्यव्यम गहना कर्मणों गती ही तो आकर्म विकर्म सा कर्म तीन प्रकार के कर्मों की विश्यस चर्चा करी उसमें भगवान ने कहा कि अकर्म सबसे स्रेश्ट अर्जून, अकर्म करने वाला कभी मुझे भूल नहीं सकता, निस्काम कर्म, यैनि मेरी सेवा करने वाला, मुझे कभी नहीं भूल सकता, और वो पवित्रों कर मेरी धाम को आ जाता है, भगवान तो एक गीता को कुछी शब्दों म तो चाहिए है हम मनुष्य जीवन में आतो गए लिए कर्म तो करेंगे आप कर्म के बिना मनुष्य जीवन कैसा है पशु कर्म नहीं करें तो चल जाएगा पक्षी पंची कर्म ने करें तो चल जाएगा दास मलुका कह गए सब के दाता राम पंची तो विचारा अजगर करेने चाकरी पंची करेने काम तो अजगर चाकरी किसकी करेज अजगर मुख कोल के पढ़ जाता है जंगल में कोई इनकोई सिकारा के teachers गाती है खा लेता है कोई चौड़ा मूँ उसको कुछ ऐसा समझ कोई चूआई गुजज़या तो खा लेता है कोई नेव़ला गुज़या कहा जाता है कोई कीडे मकोडे चले यह मुँ में उनको निगल लेता है अजगर है वो किसकी चाकری करेगा अजगर करेन चाकरी, पंची करेन काम पंचियों को काम करते देखा आपने खाते पीते मस्तरते चीची चूचू करती है चड़िया गाती है गीत परमात्मा के आनन्द मगन रहती है बरसात हो जातो बरसात के पानी में नाती है बरसात नहीं हो दूल में नाती है दूल में ही practice करती है नानी की आननदित होती है आवान करती है बारिशता रेट में, धूल में नाना की धूल दूसरी तोजाती है दास मलू का कह गये सबके दाता राम सबके दाता राम तो है कर्म तो करना पड़ेगा कर्म के इविम आप बैठ भी सकते ही मनुष्य बैठ सकता है कर्म की भी ना पागल हो जागा किसी को अभी एक गंटे तो बैठा के देखो किसी को दस मिनट तो बैठा के देखो बैठता ही नहीं कि तू दस मिनट भाई शानत बैठ जा कुछ करे मत तू बैठ जा बस दस मिनट और पागल तो नहीं हो गए क्यों बै मात्रूम में चला जाओंगा दस मिनट के वहां में अपना काम कर लूँगा कुछ कि क्यों मैं दस मिनट बैठ जाओं मनुष्य बैठता ही तो नहीं यह तो सब अंदाजे डार्विन ने लगाए और यह गोश्चना की कि यह मनुष्य बंदर से आया कि बंदर बैठता है करें बंदर बेठता नहीं उचलता है खूत ७ांता लगान नजले नचाता है भूश गूमाता है खुजली करता है कभी अपने करता है कभी दूसरे बंदरों के करता है खुजालता है तो बुल दो ये मनुष्य को भी ये खुजली है ये बैठता नहीं ये भी कुजन कुछ करता ही रहता है इसको बैठना सिखाओ ये ध्यान के अंदर खुले हुए है ये मनुष्यों के लिए तो खुले है कि बैठ नशीख जाए बैठ नहीं भूल गये तो गुरुजी बैठाते ही एक गंटे शान्त हो जाओ बैटो शान सांसों पे ध्यान दो अभी कोई मारवारी को बैठा दोगे कि सांसवे ध्यान दो तो बैठ सकेगा नहीं गोलता है एक गंटे में जाने कितने कमा लूँगा यह क्या बेकूफी है सांसवे ध्यान दो इस ध्यान देनी जरुत क्या है यह चली रही है यह तो भगवान करी रहें सब सब के दाता राम नहीं भगवान ने काया कर्मों में ते पर दोश्ते तो इन भगवान की जो हैं निस्काम सेवा भगवान से प्रेम बढ़ा देती है हमारे इर्दे में शृध्धा प्रगट हो जाती है और वह भगवान को हमारे चिंतन में भगवान से मिलन के श्ञ नतिजार करते-करते यह शरीर को त्याकते तो भगवान को प्राफ्त हो जाते हैं, गीता तो इतनी है बस, भगवान ये कह रहे हैं कि तुम मेरी सेवा कर अर्जुन, तुम मना क्यों करता है, अरे मेरी सेवा है युद्ध करना, मैं तुझे आदेश दे रहा हूं कि मेरी ये सेवा कर, और तुम मना करता है, तो फिर देवा कर इससे सब दिव्य गुण तेरे अंदर प्रगट हो जाएंगे, भगवान की सेवा करते करते, सुरुधा प्रगट हो जाती है, भक्ति प्रगट हो जाती है, पवितरता प्रगट हो जाती है, सारे देवी गुण व्यक्ति के अंदर प्रगट हो जाते हैं, और परमात् कब प्रें प्रें की उटती है और एक दिनों भोट सुख्षम पवित्रता में जाकर के भगवान से मिलने के लिए पागल हो जाता है बगवान को मिलना चाहता है और भगवान मिलते हैं उसे बगवान अपने मुक्षाश्यामी माशुचाहा अबंड all kinds of religions just and surrender unto me you will be free from all reactions of your past present future मुक्षाश्यामी माशुचाह and you will get liberation from this material world achieve my about and me just surrender गीता तो एक ही स्लोप में पूरी हो जाती है अर्जुन अगर surrender हो जा तो फिर तो भगवान कहेंगे इसे चलने लग जागा करने लग जागा तो फिर गीता बोलीं जगे कहां बचे बगवान की सेवा करना ये गीता है सेवा करने से सब कुछ प्राप्त होता है करोगे सेवा पाओगे मेवा करने लगवान करने लगवान करने लगवान करता है